Welcome to lesson number thirteen. और इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट facebook ads formats. ठीक है, अगर अभी तक आपने फेसबुक एड बनाई हो या छोड़ो, अगर आपने एड नहीं भी बनाई, अगर आपने फेसबुक यूज करते हो अगर आप, तो आप देखते होगे कि आपको बड़े डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एड्स दिखती हैं, है ना। आपको फेसबुक पे बहुत अलग-अलग वैरायटी की एड दिखती हैं। कहीं आपको इमेज दिखती है, कहीं आपको video दिखती है, कहीं आपको मल्टीपल इमेजेस दिख, इमेजेस दिखती हैं। सो फेसबुक ने आपको बड़े सारे फॉर्मेट प्रोवाइड किए हुए हैं जो कि आप यूज कर सकते हो अपने मार्केटिंग मैसेज को लोगों तक पहुंचाने के लिए। ठीक है, सो अब आइए देखते हैं कि कौन-कौन सी ये फॉर्मेट है जो फेसबुक ने आपको दिए हुए हैं। तो यहाँ पे मैं एक टूल यूज कर रहा हूँ which is creative hub. Creative hub जो है ये बहुत ही शानदार टूल है, जिसके थ्रू आप मॉकअप्स बना सकते हो, आप एड फॉर्मेट्स देख सकते हो, आप इंस्पिरेशन ले सकते हो बाकी एड से। ठीक है, सो अगेन जैसे मैंने कहा फेसबुक ने तीन मेजर कैटेगरीज में बांटा हुआ है। First one is video, second one is interactive and the last one is image. ठीक है जी, video, interactive and last one is image. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, सबसे सिंपल है जो विच इज सिंगल इमेज। तो आप जैसे यहां देख सकते हो इस एड में क्या दिखेगा आपको, एक सिंगल इमेज, आपके प्रोडक्ट की इमेज। यहाँ पे हम एग्जांपल भी देख लेते हैं, चाहो तो आप, आप ये ऐड देख सकते हो, है ना। वहां पे क्या है, ऊपर वो है ब्रांड का नाम, देन नीचे इमेज है, एक सिंगल इमेज जिसे क्लिक करके आप landing page पे जा सकते हो। ठीक है, तो ये है सिंगल इमेज जो कि आप यूज कर सकते हो। अगेन इस टाइम पे not the best ad format, but yes definitely you can use it for your remarketing ads, but not the best ad format out there. ठीक है, सेकंड वन इज video. तो जैसे आप नाम से ही समझ सकते हो आप क्या यूज करोगे, video. और अगेन video को फेसबुक ने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है। Number one is single video, then we have slide show, then we have 360 video, right. Single video आप नाम से समझ सकते हो, जैसे इमेज में क्या था, इमेज दिख रही थी, video में क्या होगा, आपके ब्रांड की या जो भी आप, आपने video बनाई है आपको video दिखेगी। ठीक है, आप एक एग्जांपल देख लो, हाँ। देख सकते हो आप, ये video दिखेगी और उसे क्लिक करके कोई भी आपके पेज वगैरह पे, आपके landing page पे जा सकता है और आपका प्रोडक्ट या सर्विस जो भी है वो उसको यूज कर सकता है। ठीक है, तो ये तो था video. और video में ही एक और फेसबुक ने आपको फॉर्मेट दिया है which is slide show. Suppose करो फॉर सम रीजन आप video नहीं बना सकते, then what you can do is आप अपने प्रोडक्ट की छह सात इमेजेस लो, राइट, फेसबुक मैक्सिमम 10 इमेजेस अलाउ करता है। आप 10 इमेजेस लो और उन इमेजेस को यूज करके आप एक slide show बना लो जिसमें वो इमेजेस एक करके एक करके एक करके चलेंगी और लोगों को आप अपना मार्केटिंग मैसेज पहुंचा सकते हो। आप ये देख सकते हो, एक करके एक करके एक करके इमेज आ रही है, right. So this is called slide show. आप ऐसा भी बना सकते हो अपने प्रोडक्ट के लिए या अपने सर्विस के लिए, व्हाट एवर इट इज। और अगर आप 360 video यूज करना चाहते हो तो आप 360 डिग्री वीडियोस भी यूज कर सकते हो अगर आप वो बना सकते हो तो। दो ऑप्शन हम देख चुके हैं, first one is video and second one is image. Image is not recommended. और, uh, then we have interactive, right. अभी इंटरैक्टिव बहुत ही जबरदस्त है। जो इंटरैक्टिव कैटेगरी है फेसबुक की, इसमें फेसबुक ने आपको तीन, uh, अलग अलग एड टाइप्स दिए हैं। इसमें फेसबुक ने आपको दिया है इंस्टेंट एक्सपीरियंस, देन इसमें फेसबुक ने आपको दिया है कराउजल, देन इसमें फेसबुक ने आपको दिया है कलेक्शन। ठीक है जी, इंस्टेंट एक्सपीरियंस, कराउजल, कलेक्शन। ठीक है, अब ये इंस्टेंट एक्सपीरियंस में क्या होता है, आपको एक एड दिखेगी जैसे आप यहाँ देख रहे हो, और यहाँ पे लिखा होगा टैप टू ओपन। जैसे ही आप ये खोलोगे, एड पे क्लिक करोगे, एक mini landing page खुल जाएगा विद इन फेसबुक। एक mini landing page खुल जाएगा, उस पे आप अपने इमेजेस, अपने प्रोडक्ट के बारे में या टेस्टिमोनियल्स या जो भी आप वहां डालना चाहते हो आप डाल सकते हो। और वहां पे आप एक बटन भी डाल सकते हो जिसे क्लिक करके लोग आपके फाइनल पेज पे जा सकते हैं। ठीक है, एक एग्जांपल देख लेते हैं, फिर आपको थोड़ा क्लियर होगा। आप देख सकते हो ये ऐड दिख रही है, जैसे ही बटन पे क्लिक किया और, अ, पूरा एक landing page सा खुलेगा, राइट। आप देख सकते हो वहां पे video वगैरह काफी सारी चीजें आप वहां डाल सकते हो, देन लोग उसे स्क्रॉल कर सकते हैं, है ना। अब इसी में देखोगे आप नीचे तो एक कॉल टू एक्शन बटन होगा जिसे क्लिक करके यूजर, अ, आपके वेबसाइट पे जा सकता है। तो ये पूरा mini landing page है, अ, विद इन फेसबुक जो आप बना सकते हो, और अल्टीमेटली लोग इस पे क्लिक करके आपके फाइनल पेज पे जा सकते हैं। ठीक है, ये बहुत ही जबरदस्त है, you can, uh, definitely try this. और अगला है हमारे पास कराउजल। ठीक है, इंटरैक्टिव में अगला क्या है, कराउजल। कराउजल में क्या होता है, आपके पास मल्टीपल इमेजेस एक करके एक करके एक करके आपके पास आती हैं, वो होता है कराउजल। इमेजेस या वीडियोस आप दोनों यूज कर सकते हो। So that is carousel. Multiple images, 1 2 3 4 5 6, maximum 10 use कर सकते हो। तो 10 इमेजेस आपको दिखती हैं कराउजल में, तो you can definitely use carousel, बहुत ही सही फॉर्मेट है। आप यहाँ देखो एक video आ रही है और देन दूसरी और देन तीसरी। ठीक है, तो ऐसे मल्टीपल इमेजेस आप कराउजल में यूज कर सकते हो। ठीक है, तो बहुत ही सही फॉर्मेट है, आप ये डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। और आखिरी जो है कलेक्शन। कलेक्शन जो है ये भी बड़ी जबरदस्त ऐड है। कलेक्शन में क्या होता है, बेसिकली अवेयरनेस और कन्वर्जन को फेसबुक ने क्लब किया हुआ है। कलेक्शन में क्या होता है, आपकी जो इमेज है या आपकी जो video है वो ऊपर दिखती है और इमेज या video के नीचे आपको क्या दिखते हैं, तो उसके नीचे आपको दिखते हैं प्रोडक्ट्स, जिसे क्लिक करके लोग खरीद सकते हैं आपका प्रोडक्ट, ठीक है। आप यहाँ पे एक सिंपल देखो, ऊपर देखो आप, अ, video चल रही है और video के नीचे आप देखो प्रोडक्ट्स हैं, है ना। लोग इस प्रोडक्ट पे क्लिक करके आपके वेबसाइट पे जाके देखो यहाँ पे प्रोडक्ट पेज खुल गया पूरा, जैसे ही वो क्लिक करेगा वो जाके आपके वेबसाइट पे इन प्रोडक्ट्स को खरीद सकता है, ठीक है। तो ये बहुत ही जबरदस्त है एड फॉर्मेट कलेक्शन। अगर आप ई कॉमर्स में हो so you can definitely try collections, ठीक है। अब ये इतने सारे एड फॉर्मेट हैं, सो अब सवाल ये उठता है कि अगर आपका मार्केटिंग बजट ज्यादा नहीं है तो आप ये सारी चीजें टेस्ट नहीं कर पाओगे, right. Then in that case आपको कौन सा एड फॉर्मेट यूज करना चाहिए। देखो जी, अगर आपके पास मार्केटिंग बजट ज्यादा नहीं है, टेस्टिंग पॉसिबिलिटीज कम है, देन जो बेस्ट एड फॉर्मेट है वो है video, ठीक है। जो बेस्ट एड फॉर्मेट है वो है video. आप डेफिनेटली, अ, video को ट्राई करो। अगर आपके पास मार्केटिंग बजट है and you can test things, then I suggest कि आप बाकी चीजें भी टेस्ट करो। आप, अ, जो इंटरैक्टिव में आपका था option instant experience, you can definitely try instant experience as well, ठीक है। नहीं है अगर ऑप्शंस मार्केटिंग बजट की वजह से, then you can definitely, uh, start with video और आप video यूज करो। video अब अच्छी, यहाँ पे देखो एक चीज जरूरी है, अब video से मतलब ये नहीं है कि आप ये सोचो कि भैया मुझे तो पूरा सेटअप लेना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा video बनाने के लिए, नहीं, ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप सिंपल फोन से वीडियोस बना लो। आ-, अभी भी मैं जो भी फेसबुक एड पे वीडियोस बनाता हूँ, जो भी यूट्यूब पे वीडियोस बनाता हूँ, वो सिंपल एक फोन से शूट की होती है, राइट। कोई तामझाम ज्यादा नहीं है, जस्ट फोन लो और उससे शूट कर लो, ठीक है, ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता। और आप video बनाओ और आप उसको एड में यूज करो, ठीक है। तो ये देखिए आपने, अ, मेजर एड फॉर्मेट्स जिन्हें मेन तीन कैटेगरी में फेसबुक ने बांटा है, video, interactive image, और उसके आपने मल्टीपल ऑप्शन देखे, ठीक है जी। Thank you so much, uh, for watching this, uh, lesson, और, uh, कल मिलेंगे दोबारा लेसन नंबर 14 के साथ, ठीक है। Thank you so much.